पटना के अशोक राजपथ पर पटना कॉलेज के पास स्थित 300 साल पुराने ब्रह्मस्थान दुर्गा मंदिर को टूटने से बचाने को लेकर पटना विश्वविद्यालय के छात्र नेताओं ने विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही छात्रों ने पुतला दहन करते हुए मंदिर को बचाने की मांग भी करी। छात्रों ने कहा कि दुर्गा ब्रह्मस्थान दुर्गा मंदिर जहां है वहीं रहना चाहिए। अगर प्रशासन इसे तोड़ने का प्रयास करेगा तो इसका परिणाम प्रशासन को भुगतना पड़ेगा। छात्र नेताओं ने कहा कि यह मंदिर प्राचीन व ऐतिहासिक है। कॉलेज के छात्र जब भी परीक्षा देने जाते हैं यहाँ पर माथा टेकते हैं और माता का आशीर्वाद भी लेते हैं। वहीं मंदिर के संरक्षक संजय सिंह ने कहा कि देश की आज़ादी से पहले अंग्रेजों ने मंदिर को हटाने का प्रयास किया था। लोगों के विरोध व भावना को देखते हुए निर्णय वापस लिया गया था। उन्होंने कहा कि डबल डेकर फ्लाईओवर का विरोध नहीं कर रहे हैं, लेकिन धार्मिक भावनाओं के साथ खिलवाड़ करना उचित नहीं है। फ्लाईओवर के निर्माण में पहले बनाए गए नक्शे में मंदिर रुकावट नहीं था। पुल निर्माण का कार्य बढ़ने पर सुविधानुसार नक्शा बदल गया। उन्होंने कहा कि मंदिर को बचाने के लिए पहले भी कलश यात्रा निकालने के साथ अखंड कीर्तन हुआ था। मंदिर को बचाने के लिए डीएम व पुल निर्माण निगम के अधिकारी से आग्रह किया गया है। बीते बुधवार से संजय सिंह के नेतृत्व में लोगों ने मंदिर को बचाने के लिए अनशन शुरू किया था, जो अभी भी जारी है। अनशन शुरू करने से पहले संजय सिंह ने माता दुर्गा की पूजा अर्चना की। मंदिर के मुख्य पुजारी संजय पांडे ने अनशन शुरू कराया। इसके बाद स्थानीय महिलाओं ने भी पूजा अर्चना कर भजन कीर्तन किया। स्थानीय लोगों ने प्रशासन व सरकार से मंदिर को ना तोड़ने की अपील करी है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।